हाई व्रीवान वेल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल वर्तिका अनंद आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम फेस्टिवल्स में या फर फंक्शन्स में किस तरीके से मेक अप कर सकते हैं शादी पाटी में जाने के लिए मेक अप कैसे करें या फर अभी इतने सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं जैसे कि नवरात्री है, करवा चौत है, दिवाली है तो किसी भी इंडियन फेस्टिवल में आप किस तरीके से मेक अप कर सकते हैं कि हो बहुत ही असान, अफॉर्डिबल और कुई भी घर पर खुद से कर सकता हो और लगे एक तमसे खुबसूरत जो भी प्रडाक्स इस मेक अप लुक को क्रिएट करने के लिए मैं इस्तिमाल कर रही हूं उन सभी के नेम और लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हैं आप मेरी विडियो के टाइटल को क्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको दिख चाएगा वहां से आप इन प्रडाक्स को बेस्ट अफॉरिबल प्राइस पर खरीच सकते हैं सबसे पहले हमारा चेहरा एकदम clean होना चाहिए, face wash सिधुला होना चाहिए, moisturized होना चाहिए है अगर आपके lips थोड़ा भी dry feel करते हों तो आप जरूर अच्छा सा lip balm लगाए मैंने purple का lip balm लगाया जिसमें SPFP है तेन मैंने purple का 24K gold primer लगाया है अपने चेहरे पर जो कि बहुत ही स्मूध मेकप को long lasting भी बनाता काफी अच्छा प्राइमर है दो चर्मेंट रुख जाए उसके बाद लगाए अपना foundation purple का caffeine comrade long stay foundation इस्तेमाल कर रही हूं है in the shade 03 macchiato comrade it's a very beautiful color और जायतर fair to medium indian skin tones पर ये color चल जाता है otherwise इसमें और भी दूसरे colors available है shades available है आप अपनी skin tone के साब से exact match अपने चेहरे पर apply करें पूरे पर मैंने dot dot कर लेया और make sure करें अपने neck area पर भी below area पर भी लगाए तो अगर कहीं पर भी मुझे कोई pimple marks लग रहे हैं, darkness लग रही है, pigmentation लग रही है महाँ पर मैं yellow based concealer लगा रही हूं, purple के covert operation guardian concealer palette city agent 1 में से और अगर आप चाहें तो foundation लगाने के पहले भी आप color correction कर सकते हैं अगर बहुत ज़्यादा pigmentation या फर pimples है तो पर थोड़ा बहुत है तो अब बाद में भी ऐसे हलका सा concealer लगाएंगे तो चलेगा अपनी skin से 3 shade light concealer मैंने लिया है, अपने high points of face पर मैं लगा रही हूं जैसे कि middle of my face, around my mouth area, under my eye areas and inverted triangulars ये वो areas है मेरे चहरे के जहाँ पर light fall करती है तो जब light fall करेगी तो मेरा चहरा brightened up लगेगा और naturally chisel लगेगा even without doing the contouring thing this is called strobing अब हमें अपने foundation concealer को set करना बहुत ज़रूरी है उसके लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ पर पर बी यार ओन BFF compact with SPF जिससी कि मैं अपने अंडर आई एरिया को और face को अच्छे से सेट कर लूँगी after that I am gonna do my eyebrows आप कोई भी अच्छी सी eyebrow pencil लें जो की brown to black shade के peach का color हो like that is the best color for like Indian skin tones बहुत जादा dark black भी ना लगा है बहुत जादा light brown भी ना लगा है के लिए थोड़ा दोरों का mix अच्छा रहता है once I am done with my eyebrows मैं लगा रही हूँ यहां पर यह purple की dual highlighter stick which is in the shade glowing much one इसमें दो shades है मैं इसमें से जो थोड़ा सा champagne silvery pinkish kind of shade है वो लगा रही हूँ मैं अपने cheekbones पे लगाया है अपने brow bone पे लगाया है middle of nose यानि के bridge of nose पर लगाया है जरा सा अपने cupid's bow यानि की ellipse के ऊपर की तरफ में लगाया है और फिर chin area पर लगाया है आप finger से blend कर सकते हैं for that intense pigmentation आप beauty blender से blend कर सकते हैं for that very mild natural glow on your face and because festival या शादी party का makeup है तो definitely आप अच्छे सा highlighter भी लगा सकते हैं जो हम ऐसे stick highlighters लगाते हैं अच्छे से blend करके न वो बहुत ही जादा natural सा simple सा look देते हैं लगता है की चहरा naturally glow कर रहा है after that I'm gonna take this peachy kind of blusher shade and I'm gonna apply it on my blush line just below my highlighter area अच्छे से blush brush की मदद से मैं लगा रहे हूँ I'm applying little more because I'm on camera पर इस time but अप चाहें तो जड़ा साइस से कम भी लगा सकते हैं then for lipstick I'm gonna take this ultra HD matte lipstick from purple which is in the shade Zumba partner 22 it's very hydrating kind of lipstick still इता जदे है ट्रांसवर वगरा नहीं होती है it's very comfortable on lips and it's ka color बहुत ही प्यारा है it is having that magnetic packaging and वैसे तु मैं पहले करते हूँ usually eye makeup but for this particular video मैं आपको आई मेकप बाद में करके तिखा रही हूँ so you can do जैसे भी आपको comfortable हो परे मैंने base shade लगा लिया है पनी skin tone जैसा पूरे आइलेट पर आफटाथ में transition line में मैं लगा रही हूँ contouring shade which is a brown kind of shade which is like two to three shades darker than my skin tone इसे transition line पर अच्छे से ब्लें कर दिए after that में Swiss beauty के metallic liquid eyeshadows ले रही हूँ so I was just selecting the shade मुझे two or three बहुत परफिक लग रहे थे लोक के लिए then I selected the third one which is having the little light bronze kind of look to it बहुत ही प्यारा metallic shine आजाता है इससे eyelid area पर मैंने से लगाया है और बहुत intense बहुत beautiful pigmentation और यह अच्छे से स्टे करता है बिना fallout के इसके उपर फिर में अब apply कर रही हूँ purple का यह liquid eyeliner which is very long lasting and metallic eyeshadow के उपर भी इतने अराम से glide कर रहा है then I'm applying this eyeliner medium thick line में बना रही हूँ inner corner से मैंने start करके outer corner तक ले करके आया है and फिर end पर जाने के बाद मैं एक wink create कर रही हूँ wink create करने से look बहुत ही ज़्यादा beautiful लगता है आँखे बहुत बड़ी बड़ी लगती है और जब specially हम नीचे की तरफ काजल भी लगा लेते हैं तो guys purple के काजल genuinely बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं समझ नहीं करते हैं तो यह चीज बहुत अच्छी है तो यहांपर मैं purple का winking together काजल लगा रही हूँ अपनी आँखों के अंदर अच्छे से उपर की तरफ लेने लगाया है नीचे की तरफ की लगाया है so definitely you can go ahead with false eyelashes as well बहुत ही beautiful लगता है look and अब देख सकते हैं कितनी कुपसूरत लग रही है just wear your bindi, jewelry, a nice beautiful traditional dress and a very nice beautiful nail paint आज मैंने लगाई है purple की nail lacquer जोकी है matte high on caramel 11, it's a very pretty greenish-grayish kind of shade it looks absolutely stunning and here's the completed look I hope आपको आज की video और makeup look अच्छा लगा होगा मुझे comments में जरूर बताईएगा products को खरीदने के लिए links description box में है make sure to check them out and मैं मिलूंगी आपसे अपनी अगली video में तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखेगा